नमस्कार दोस्तों, tiwary classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में कथा सम्राट प्रेमचंद द्वारा रचित एक बहुत ही महत्वपूर्ण कहानी ठाकुर का कुआं, इसी का सारांश या इसके अंतर्वस्तु को समझ लेंगे। किसी भी कहानी के सारांश को समझ जाने से उस कहानी से संबंधित जो भी प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं उसका उत्तर लिखना काफ़ी सहज हो जाता है। इसीलिए स्किप किए बिना पूरा वीडियो देखिए ताकि इससे संबंधित सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। साथ ही हिंदी भाषा और साहित्य से संबंधित वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो प्रस्तुत कहानी अंग्रेजी शासनकाल के जमींदारी युग की कहानी है, जब छुआछूत की प्रथा इतनी अधिक बढ़ गई थी कि मानवता उसके नीचे ही दब गई थी। जहां धर्म में किसी को जल पिलाना अत्यंत पुनीत कार्य माना जाता था, वहीं छुआछूत की परंपरा ने समाज में एक ऐसा विकृत रूप खड़ा कर दिया था कि गरीब और निम्न वर्ग के लोग यदि सवर्ण बिरादरी के कुएं से पानी ले लें तो वो कुआं ही अशुद्ध हो जाएगा, ऐसी धारणा बनी थी। कथा सम्राट मुंशी प्रेमचंद ने धर्म के बाह्य आडंबर और तत्कालीन विकृत सामाजिक व्यवस्था का प्रस्तुत कहानी में चित्रण किया है। अर्थात इसमें इसी समस्या को उठाया गया है। जोखू गांव के गरीब वर्ग का व्यक्ति है जो कई दिनों से बीमार है। रात में उसे प्यास लगती है, गला सूख रहा होता है। वो अपनी पत्नी गंगी से पानी मांगता है। गंगी पानी देती है, परंतु जैसे ही जोखू उसे पीने के लिए मुंह से लगाता है तो बड़ी तेज बदबू आती है। गंगी देखती है तो उसे भी बदबू आती है। वो कहती है कि लगता है कुआं में कोई जानवर गिरकर मर गया है, यह पानी अब पीने लायक नहीं है, इसे पीने से बीमारी और बढ़ जाएगी। थोड़ी देर बाद जोखू कहता है कि अब प्यास से रहा नहीं जाता, ला वही पानी नाक बंद करके पी लूं। पति की अधीरता देख गंगी कहती है कि मैं दूसरा पानी लाने जाती हूँ। जोखू कहता है कि दूसरा पानी कहाँ से लाएगी? गंगी कहती है कि ठाकुर और साहू के दो कुएं हैं, क्या एक लोटा पानी भी भरने नहीं देंगे? जोखू कहता है हाथ पांव तुड़वा आएगी और कुछ न होगा, बैठ चुपके से। गरीबों का दर्द कौन समझता है, हम तो मर भी जाते हैं तो कोई द्वार पर झांकने तक नहीं आता, ऐसे लोग कुएं से पानी भरने देंगे? रात के नौ बजे जब सारे गांव में अंधेरा छा गया है और लोग प्राय सो गए हैं तो वो घड़ा रस्सी लेकर ठाकुर के कुएं पर पानी भरने जाती है।
परंतु उस समय भी कुछ निठल्ले लोग ठाकुर के दरवाजे पर बैठे रहते हैं। वो उनके जाने का इंतजार करती हुई कुएं की जगत की आड़ में छुपी बैठी रहती है। इतने में ठाकुर परिवार की दो स्त्रियां कुएं पर पानी भरने आ जाती है। गंगी झट से एक पेड़ की आड़ में अंधेरे में छिप जाती है। स्त्रियां पानी भरकर वापस चली जाती है। ठाकुर के दरवाजे पर बैठे निठल्ले भी अपने अपने घरों में चले जाते हैं। ठाकुर भी दरवाज़ा बंद कर अंदर सोने के लिए चला जाता है। गंगी चुपचाप बहुत सावधानी से दबे पांव कुएं की जगत पर चढ़ती है। रस्सी का फंदा गले में डालकर उसे इतने धीरे धीरे कुएं में डुबोती है कि जरा सा भी शब्द ना हो। घड़े के भर जाने पर जल्दी जल्दी परंतु अत्यंत सावधानी पूर्वक उसे ऊपर खींचती है। घड़ा कुएं के मुंह तक ऊपर आ जाता है। गंगी घड़े को पकड़ने के लिए जैसी ही झुकती है, उसी समय ठाकुर साहब का दरवाज़ा खुल जाता है। घबराहट के कारण गंगी के हाथ से रस्सी छूट जाती है और घड़ा धड़ाम की आवाज़ के साथ रस्सी सहित कुएं में गिर जाता है। उधर से ठाकुर की आवाज़ कौन है कौन है सुनाई देता है। गंगी तुरंत कुएं की जगत से कूदकर भागती है। उसे अब यह भय है कि अगर कहीं वो पकड़ी गई तो पूरा ठाकुर मोहल्ला उसे मार कर अधमरा कर देगा। वो किसी प्रकार भाग कर घर आती है और घर आने पर देखती है कि जोखू वही गंदा पानी, बदबूदार पानी पी रहा है, जिसे वो न पीने का आदेश देकर पानी लाने गई थी। कहानी के अंत में स्पष्ट है कि दलितों की सामाजिक तथा आर्थिक स्थिति ऐसी है कि उन्हें सवर्णों के अत्याचार और शोषण उत्पीड़न सहने पड़ते हैं। इस सामाजिक व्यवस्था की सच्चाई को प्रेमचंद ने नाटकीय ढंग से प्रस्तुत किया है। उनका उद्देश्य यह है कि गंगी के शोषण की तीव्रता को पाठक वर्ग समझ सके। गंगी अस्पृश्य वर्ग की स्त्री है और उनका कुएं को छूना भयंकर अपराध माना जाता है। गंगी अपमान बोध, असुरक्षितता, अनिश्चितता, जातिगत उत्पीड़न की शिकार है। इनके मानवीय अधिकारों का हनन हो रहा है क्योंकि वो अछूत है। तो ये था ठाकुर का कुआं नामक कहानी का सारांश। अगर ये वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कर सकते हैं। साथ ही हिंदी भाषा और साहित्य से संबंधित वीडियोस के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।